नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 21 दिसंबर, दिन गुरुवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar Board Crossword प्रतियोगिता 2023-24 आवेदन प्रक्रिया शुरू। EPanchayat portal से जाने योजनाओं पर खर्च राशि की पूरी डिटेल। वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी में अपनी क्रिएटिविटी दिखाकर जीते एक लाख तक का इनाम। बिहार बोर्ड ने मैट्रिक और इंटर परीक्षा के लिए जारी किए गाइडलाइन। हाईवे पर 4D radar कैमरे से ट्रैफिक नियम तोड़ने वालों को पकड़ेगा बिहार। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Central Bank of India में चार सौ चौरासी पद पर निकली भर्ती। सार्वजनिक क्षेत्र के राष्ट्रीय बैंकों में से एक Central Bank of India ने दिल्ली, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, बिहार, उड़ीसा, महाराष्ट्र, झारखंड, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में स्थित ब्रांचों में सफाई कर्मचारी, कम सब स्टाफ और सब स्टाफ के चार सौ चौरासी पदों पर भर्ती निकाली है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह H T T P S colon slash slash I B P S online dot I B P S dot in slash C B I S K S S N O V तेईस स्लैश पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 9 जनवरी 2024 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से कक्षा आठवीं की परीक्षा उत्तीर्ण होना अनिवार्य है और साथ ही उम्मीदवार की आयु 18 वर्ष से कम और 26 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए एक बार जारी किए गए नोटिफिकेशन को जरूर देख लें। Bihar Board Crossword प्रतियोगिता 2023-24 आवेदन प्रक्रिया शुरू। राज्य के सभी सरकारी स्कूलों में कक्षा नौवीं से बारहवीं तक में पढ़ने वाले छात्र छात्राओं में ज्ञान क्षमता निर्माण, भाषाई ज्ञान और बौद्धिक विकास हो सके, इस उद्देश्य से बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा क्रॉसवर्ड प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है। बता दें कि यह प्रतियोगिता तीन स्तरों में आयोजित की जाती है। पहला क्षेत्र स्तर, दूसरा जिला स्तर और तीसरा राज्य स्तर। ऐसे में वो छात्र जो इस प्रतियोगिता में भाग लेना चाहते हैं वह website H T T P colon slash slash W W W dot B three C dot Bihar board online dot com पर जाकर अपना registration करवा सकते हैं। बता दें कि इसके लिए registration करने की अंतिम तारीख 28 दिसंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। वहीं इसके लिए अभ्यास सत्र 25 दिसंबर से 27 दिसंबर तक चलेगा और फिर ऑनलाइन स्कोरिंग राउंड 28 दिसंबर 2023 से 7 जनवरी 2024 तक होगा। जिला शिक्षा पदाधिकारी द्वारा 10 जनवरी 2024 को जिला स्तर पर चयनित तीन सर्वोच्च स्थान प्राप्त करने वाले प्रतिभागियों को पुरस्कृत किया जाएगा। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे शिल्पा सिंह के बारे में। शिल्पा सिंह एक भारतीय गायिका, डांसर, मॉडल और सौंदर्य प्रतियोगिता की खिताब धारक हैं। वह I A M she Miss Universe India 2012 में उपविजेता रही। उन्होंने लास वेगास में मिस यूनिवर्स 2012 प्रतियोगिता में भारत का प्रतिनिधित्व किया और 9.6 के स्कोर के साथ साक्षात्कार प्रारंभिक प्रतियोगिता में शीर्ष पर रहने के बाद सेमीफाइनलिस्ट में से एक बनी।
शिल्पा सिंह ने 2019 में इंडियन स्कूल ऑफ बिजनेस से स्नातक किया और वर्तमान में गूगल के साथ काम करती हैं। उसने पहले बीटेक पूरा किया था मुंबई से कंप्यूटर साइंस में। वह क्यूब 26 के लिए काम करती हैं। अक्टूबर 2012 में शिल्पा सिंह ने आईएमसी 2012 की मूल विजेता उर्वशी रौतेला की जगह ली, जो प्रतिस्पर्धा के लिए बहुत छोटी पाई गई थी। यह एक भारतीय नृत्यांगना, मॉडल और सौंदर्य प्रतियोगिता के खिताब धारक है। EPanchayat portal से जाने योजनाओं पर खर्च राशि की पूरी डिटेल। अगर आप भी जानना चाहते हैं कि पंचायत के विकास योजना में मिली राशि का खर्च कैसे किया गया है तो आपके लिए EPanchayat portal मददगार साबित हो सकता है। बता दें कि आप या कोई भी व्यक्ति इस पोर्टल की मदद से विकास योजनाओं में मिली राशि एवं खर्च का ब्यौरा जान सकता है। बता दें कि EPanchayat portal द्वारा राज्य वित्त आयोग, राज्य योजना, मुख्यमंत्री सात निश्चय योजना का अनुश्रवण किया जाना है। इसमें सिस्टम वित्त आयोग के अंतर्गत विभिन्न प्रकार के लेन देन भी शामिल हैं। मालूम हो कि सिस्टम वित्त आयोग की योजनाएं EPanchayat portal पर अपलोड करना अनिवार्य है। इसमें योजनाओं की क्रियान्वयन में राशि का वितरण, निकासी एवं ब्यौरा भी रहेगा। इससे लोगों के बीच में भी पूरी तरह पारदर्शिता बनी रहेगी। इस बारे में विभाग का कहना है कि यह पहल योजनाओं में होने वाली गड़बड़ी को रोकने के लिए की जा रही है। हाईवे पर 4D radar कैमरे से ट्रैफिक नियम तोड़ने वालों को पकड़ेगा बिहार। बिहार पुलिस राष्ट्रीय राजमार्गों पर 4D इमेजिंग रडार सिस्टम लगाने जा रही है, जिसके कैमरे रात में भी काम करेंगे, जिसकी मदद से ट्रैफिक पुलिस के द्वारा न सिर्फ ओवर स्पीड गाड़ियों को पकड़ा जाएगा, बल्कि गलत साइड से चल रही गाड़ी, बाइक, स्कूटर पर ट्रिपल राइडिंग की भी पहचान की जा सकेगी। मालूम हो कि यह नया सिस्टम फरवरी महीने में लगना शुरू हो जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि 4D इमेजिंग रडार सिस्टम किसी भी गाड़ी की स्पीड का सटीक आकलन कर लेता है, जबकि 3D वीडियो में कई इमेज के आधार पर स्पीड तय हो पाती थी। इस बारे में बिहार ट्रैफिक पुलिस के एडीजी सुधांशु कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि फरवरी 2024 से नेशनल हाईवे पर पुलिस इस नई तकनीक को लगाना शुरू कर देगी। इस सिस्टम का लगाना बहुत आसान है। यह एक यूनिट है जिसे ट्रैफिक पुलिस की गाड़ी की छत पर लगा देने के बाद सड़क का हर लेन कवर हो जाता है। इस सिस्टम में रडार गाड़ी की स्पीड पकड़ता है तो वहीं लेन वीडियो कैमरा उस गाड़ी का नंबर प्लेट रिकॉर्ड करता है। इस सिस्टम की मदद से नेशनल हाईवे पर होने वाली सड़क दुर्घटनाओं में कमी लाई जा सकेगी। वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी में अपनी क्रिएटिविटी दिखाकर जीते एक लाख तक का इनाम। अगर आपको लगता है कि आपके अंदर वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी का टैलेंट है तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि आप इसमें अपनी क्रिएटिविटी दिखाकर एक लाख रुपए तक का इनाम पा सकते हैं। दरअसल बिहार सरकार के सूचना एवं जनसंपर्क विभाग के द्वारा जन भागीदारी वीडियोग्राफ और फोटोग्राफी प्रतियोगिता आयोजित की गई है, जिसमें हर सप्ताह लाखों रुपए जीतने का मौका मिलेगा। बता दें कि वीडियोग्राफी प्रतियोगिता में प्रथम पुरस्कार के रूप में एक लाख रुपए, द्वितीय पुरस्कार के रूप में पचास हजार रुपए, तृतीय पुरस्कार के रूप में पच्चीस हजार रुपए और सौ प्रेरणा पुरस्कार के रूप में एक हजार रुपए दिए जाएंगे। वहीं इसके अलावा फोटोग्राफी प्रतियोगिता में प्रथम पुरस्कार के रूप में पच्चीस हजार रुपए, द्वितीय पुरस्कार के रूप में दस हजार रुपए, तृतीय पुरस्कार के रूप में पांच हजार रुपए और सौ प्रेरणा पुरस्कार के रूप में एक हजार रुपए दिए जाएंगे। बता दें कि प्रतियोगिता की तिथि, थीम और वेबसाइट की घोषणा सूचना एवं जनसंपर्क विभाग के द्वारा जल्द ही जारी की जाएगी।
ऐसे में से जुड़ी जानकारी के लिए विभाग के साथ बने रहें। सीबीसीएस के तहत चार वर्षीय स्नातक कोर्स का इस सेमेस्टर का पाठ्यक्रम जारी। कुलाधिपति कार्यालय के द्वारा सीबीसीएस यानी कि चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम के तहत बिहार के विश्वविद्यालयों में चार वर्षीय स्नातक कोर्स के लिए पाठ्यक्रम व क्रेडिट ढांचा जारी किया गया, जो कि 18 विषयों के तीसरे से आठवें सेमेस्टर के लिए है। मालूम हो कि इसके लिए कुलाधिपति की ओर से विशेषज्ञों की एक कमेटी बनाई गई थी। वहीं कुलाधिपति कार्यालय के आदेश के मुताबिक चार वर्षीय स्नातक कोर्स के लिए हर एक सेमेस्टर की परीक्षा उत्तर पुस्तिका के जरिए होगी। परीक्षा में ओएमआर सीट का इस्तेमाल नहीं होगा। मालूम हो कि कुलाधिपति के द्वारा जिन अठारह विषयों के पाठ्यक्रम जारी किए गए हैं, उनमें ग्रामीण अर्थशास्त्र, सहकारी प्रबंधन, अनुसंधान परिधि, सामाजिक विज्ञान, मानविकी, अनुसंधान पद्धति, अरबी अर्थशास्त्र, वाणिज्य, भारतीय दर्शनशास्त्र, भौतिकी, संस्कृत व प्राणीशास्त्र, इतिहास, संस्कृत व प्राणी शास्त्र, इतिहास, भूगोल, रसायन विज्ञान, बौद्ध अध्ययन, सांख्यिकी, वाणिज्य विपणन, वाणिज्य एचआरएम और प्राचीन भारतीय इतिहास व पुरातत्व संस्कृति, एशियाई अध्ययन शामिल है। मधुमक्खी पालन के लिए पाएं 90 प्रतिशत तक सब्सिडी। अगर आप भी मधुमक्खी पालन करने की इच्छा रखते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार सरकार के द्वारा मधुमक्खी पालन एवं मधु उत्पादन कार्यक्रम 2023-24 के तहत मधुमक्खी कॉलोनी पर कुल अनुदान सामान्य जाति हेतु 75 प्रतिशत और अनुसूचित जाति एवं जनजाति हेतु 90 प्रतिशत तक का अनुदान दिया जा रहा है। ऐसे में जो लोग इस अनुदान का लाभ लेना चाहते हैं वह उद्यान निदेशालय की विभागीय website H T T P S colon slash slash horticulture dot Bihar dot G O V dot in slash पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इसके लिए आवेदन करने के दौरान जिन दस्तावेजों की जरूरत है उनमें किसान का आधार कार्ड, पैन कार्ड, खेत के कागजात, mobile number, bank account detail, आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र और निवास प्रमाण पत्र शामिल है। रेल इंजन पर लिखे W A G, W A P जैसे कोड्स के मतलब है ये। अगर आपने कभी ध्यान दिया होगा तो आपको रेल इंजन पर W A G, W A P और डब्ल्यू डी एम जैसे यूनिक कोड लिखे जरूर नजर आए होंगे। लेकिन क्या आपको पता है कि इस कोड का क्या मतलब है और इसे क्यों लिखा जाता है? दरअसल आपको बता दें कि रेलवे में लाइन तीन तरह की होती है, बड़ी लाइन, छोटी लाइन और संकरी लाइन, जिसे रेलवे की भाषा में ब्रॉड गेज, मीटर गेज और नैरो गेज बोलते हैं। ऐसे में ब्रॉड गेज के लिए डब्ल्यू का इस्तेमाल किया जाता है, वहीं मीटर गेज के लिए वाई का और नैरो गेज के लिए जेड का इस्तेमाल किया जाता है, जिससे कि हम यह समझ सकते हैं कि ये पहला अक्षर इसी की जानकारी देता है, जबकि दूसरा अक्षर इस बात की जानकारी देता है कि इंजन किस चीज का यूज करके चल रहा है, यानी एक और डी इंजन की शक्ति का सोर्स बताता है। इसके बाद पी जी एम और एस अक्षर बताते हैं कि ट्रेन किस प्रकार की है, जैसे कि पी पैसेंजर ट्रेन के लिए, जी मालगाड़ी के लिए, एम पैसेंजर और मालगाड़ी दोनों के लिए और एस संटिंग के लिए।
बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे हुएन त्सांग मेमोरियल हॉल के बारे में। प्राचीन nalanda विश्वविद्यालय के खंडर के पास स्थित यह हॉल चीनी विद्वान और यात्री हुएन त्सांग की स्मृति में है। एक स्मारक का निर्माण और नाम चीनी यात्री और विद्वान भिक्षु जुआन जांग के नाम पर रखा गया है, जो nalanda में छात्र थे और बाद में प्राचीन nalanda महाविहार में शिक्षक बन गए। शानदार हॉल nalanda के खंडर से बमुश्किल एक दशमलव तीन किलोमीटर दूर स्थित है। जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन में भारत सरकार की ओर से भारत के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने अपनी जीवनी के साथ जुआन जांग के अवशेष प्राप्त किए और परम पावन दलाई लामा और तिब्बत के पंचन लामा से उनकी स्मृति में एक हॉल के निर्माण के लिए बंदोबस्ती की। इस पहल का मकसद भारत और चीन के बीच सांस्कृतिक संबंधों को बढ़ाना था। निर्माण कार्य 1960 में शुरू हुआ और उन्नीस सौ चौरासी में पूरा हुआ। बिहार बोर्ड ने मैट्रिक और इंटर परीक्षा के लिए जारी किए गाइडलाइन। अगर आप भी उन छात्रों में से हैं जो Bihar Board Matric और इंटर परीक्षा में शामिल होने वाले हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा इंटर और मैट्रिक परीक्षा के लिए गाइडलाइन जारी किया गया है, जिसके तहत परीक्षार्थियों को परीक्षा शुरू होने से आधे घंटे पहले तक ही परीक्षा केंद्र में प्रवेश करने की अनुमति मिलेगी। इसके साथ ही छात्रों को परीक्षा से पहले प्रश्न पत्र पढ़ने और अन्य कार्यों के लिए पंद्रह मिनट तक का समय दिया जाएगा। वैसे परीक्षार्थी जो दृष्टि बाधित हैं या फिर स्वयं परीक्षा लिखने में असमर्थ हैं, उन्हें लेखक रखने की अनुमति दी जाएगी और साथ ही 20 मिनट प्रति घंटा अतिरिक्त समय क्षतिपूर्ति के रूप में दिया जाएगा। वहीं अगर किसी परीक्षार्थी के एडमिट कार्ड में किसी प्रकार की गलती है तो वैसी स्थिति में परीक्षार्थी को परीक्षा केंद्र पर अपने पहचान पत्र के साथ पहुंचना होगा। इसके अलावा अगर किसी परीक्षार्थी का एडमिट कार्ड गुम हो गया है या छूट गया हो तो उस स्थिति में पत्रक में स्कैंड फोटो से उसे पहचान कर और रोल सीट से सत्यापित कर परीक्षा में बैठने की अनुमति मिलेगी। सुशांत मिश्र ने 90 प्रतिशत अंक लाकर अपने क्रिकेट खेलने के सपने को किया साकार। बीते मंगलवार को आईपीएल 2024 के ऑक्शन में बिहार के दरभंगा के लाल सुशांत मिश्र को गुजरात टाइटंस के द्वारा दो दशमलव दो शून्य करोड़ रुपए में खरीदा गया। ऐसे में सुशांत मिश्र की इस उपलब्धि पर उनके दादा कृष्णनंदन मिश्र फूले नहीं समा रहे। वो मीडिया से बात करते हुए बताते हैं कि सुशांत बचपन से ही पढ़ने में बहुत तेज था, लेकिन मुझे फिक्र थी कि अगर वह खेलकूद में ज्यादा समय देगा तो पढ़ाई बाधित हो जाएगी। यही कारण था कि मैंने उसे क्रिकेट खेलने से मना भी किया था, लेकिन उसने मेरे से यह वादा किया था कि वह अगर दसवीं में नब्बे प्रतिशत से कम मार्क्स लाता है तो वह खेलना बंद कर देगा। लेकिन जब उसने अपने ये वादे पूरा किया तो मैं भी उसे क्रिकेट खेलने के लिए प्रोत्साहित करने लगा। उन्होंने कहा कि मैं समय से उसकी प्रतिभा को नहीं पहचान पाया, इसका मुझे आज भी मलाल है। विनियामक आयोग ने बिजली दर बढ़ाने की याचिका की मंजूर, इस दिन होगी जनसुनवाई। बिहार राज्य विद्युत विनियामक आयोग के द्वारा राज्य में अप्रैल 2024 से बिजली दर बढ़ाने की बिजली कंपनियों के द्वारा 15 दिसंबर 2023 को दी गई याचिका को स्वीकार कर लिया गया है। बता दें कि बिजली कंपनी की ओर से चार दशमलव तीन आठ फीसदी की बढ़ोतरी का प्रस्ताव दिया गया है। वहीं अब इस मामले पर बिजली कंपनियों को 25 दिसंबर तक प्रस्तावित टैरिफ को कंपनी की वेबसाइट एवं अन्य माध्यमों से सार्वजनिक रूप से प्रचारित करने का निर्देश दिया गया है और इस प्रस्तावित टैरिफ पर 15 जनवरी 2024 तक इच्छुक व्यक्ति या संस्था आवश्यक दस्तावेजों के साथ अपना दावा आपत्ति ईमेल, डाक या स्वयं आयोग कार्यालय में जाकर जमा कर सकते हैं। साथ ही उन्नीस जनवरी 2024 से विद्युत प्रमंडलों में जन सुनवाई प्रारंभ किए जाने का निर्णय लिया गया है, जो कि मोतिहारी, पूर्णिया, बिहार शरीफ, सासाराम के बाद patna में आयोजित होगा और फिर आयोग के निर्णय के आधार पर अप्रैल 2024 से नई बिजली दर लागू होगी। टैक्स डिफॉल्टर वाहन दे अर्थदंड में ऐसे पाए छूट। बिहार सरकार के परिवहन विभाग के द्वारा टैक्स डिफॉल्टर वाहनों के लिए सुनहरा अवसर दिया गया है, जिसके तहत बकाया देय पथकर एक मुश्त जमा करें और देय अर्थदंड में छूट पा सकते हैं। बता दें कि अस्थायी निबंधन की फीस एक मुश्त जमा करने पर उस पर लगने वाले अर्थदंड से मुक्ति मिलेगी। वहीं वैसे वाहन जिनके विरुद्ध पत्रवाद दायर है, उन्हें एक मुश्त राशि कर और अर्थदंड जमा करने पर नीलामी पत्र वापस ले लिया जाएगा और नीलाम पत्र पर ब्याज की राशि भी माफ कर दी जाएगी। बता दें कि इसका लाभ जिनको मिलेगा उनमें टैक्स डिफॉल्टर निबंधित ट्रैक्टर ट्रेलर के वाहन स्वामी, टैक्स डिफॉल्टर बैटरी चालित वाहन स्वामी, टैक्स डिफॉल्टर निबंधित अनिबंधित परिवहन, गैर परिवहन वाहन स्वामी और ट्रेड टैक्स डिफॉल्टर वाहन डीलर शामिल है। मालूम हो कि सुविधा बिहार के गजट में प्रकाशित अधिसूचना की तिथि तक ही डिफॉल्टर के मामले में लागू होगी, जो कि सात फरवरी दो हज़ार चौबीस तक निर्धारित की गई है। बिहार के कई जिलों में गिरा तापमान। बिहार में मौसम ने करवट ले ली है। ठंड से लोगों का ठिठुरना शुरू हो गया है। प्रदेश के कई शहरों के तापमान में गिरावट दर्ज की जा रही। सुबह शाम और रात में लोगों को ठिठुरन महसूस हो रही है। हालांकि दोपहर में हल्की धूप निकलने से लोगों को ठिठुरन थोड़ी कम महसूस हो रही। patna मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार अगले चौबीस घंटों के दौरान राज्य का मौसम शुष्क रहेगा। अधिकतम और न्यूनतम तापमान में किसी विशेष परिवर्तन का पूर्वानुमान नहीं है। हल्के से मध्यम स्तर का कुहासा सुबह के समय बिहार के अधिकांश भागों के एक या दो स्थानों में छाए रहने की संभावना है। patna मौसम विभाग के मुताबिक इक्कीस दिसंबर से बिहार को हल्की राहत मिल सकती है। बाईस दिसंबर को राज्य के कुछ जिलों को छोड़कर बाकी सभी जिलों का अधिकतम तापमान बाईस डिग्री सेल्सियस से चौबीस डिग्री सेल्सियस के बीच रह सकता है। राज्य में पश्चिमी हिमालयन क्षेत्र में बर्फबारी होने और उससे होकर आने वाली उत्तर पश्चिमी हवा के कारण कनकनी बढ़ी है। इसी वजह से तापमान में गिरावट हो रही है। बाईस दिसंबर से एक ताजा पश्चिमी विक्षोभ पश्चिमी हिमालय क्षेत्र को प्रभावित करने की संभावना है। इसके फलस्वरूप आने वाले हफ्ते में ठंडी बढ़ेगी। कोविड को लेकर स्वास्थ्य मंत्री ने किया सतर्क। एक बार फिर से देश में कोरोना के मामलों में बढ़ोतरी होने लगी है। ऐसे में इसको लेकर बीते दिन केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया के द्वारा स्वास्थ्य प्रतिष्ठानों का जायजा लिया गया और साथ ही देश के सभी राज्यों को सतर्कता बरतने की अपील की गई। बता दें कि स्वास्थ्य मंत्री की ओर से राज्य को हर प्रकार का सहयोग केंद्र सरकार की ओर से उपलब्ध करवाने का आश्वासन दिया गया है। उन्होंने कहा कि हमें सतर्क रहने की जरूरत है, घबराने की नहीं। अस्पताल की तैयारियों के लिए मॉक ड्रिल करना, निगरानी बढ़ाना और लोगों से बातचीत करना जरूरी है। उन्होंने राज्यों से यह अपील की है कि त्योहारों से पहले सर्दी के मौसम में एहतियाती कदम उठाई जाए। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से हर तरह की मदद की जाएगी। मालूम हो कि कोरोना का नया वेरिएंट जे एन ए का नया मामला महाराष्ट्र के ठाणे से सामने आया है।
दस सूत्री मांगों को लेकर सड़क पर उतरी जीविका दीदी। बीते दिन बिहार की राजधानी patna में सैकड़ों की संख्या में जीविका दीदियों के द्वारा अपनी दस सूत्री मांगों को लेकर प्रदेश जीविका कैडर संघ के बैनर तले गांधी मैदान से राजभवन मार्च निकाला गया, लेकिन पुलिस प्रशासन के द्वारा जेपी गोलंबर पर ही जीविका दीदियों को रोक दिया गया। बता दें कि जीविका दीदियों का कहना है कि अगर हमारी मांगों को बिहार सरकार की ओर से पूरा नहीं किया जाता है तो यह प्रदर्शन लगातार जारी रहेगा और सरकार की इस बार ईंट से ईंट बजा देंगे। मालूम हो कि इनकी मांग है कि सभी जीविका कैडर को नियुक्ति पत्र और पहचान पत्र मिले। वहीं इसके अलावा वेतनमान पच्चीस से तीस हजार रुपए महीना तय करने की मांग की गई है। साथ ही उन लोगों ने कहा है कि उन्हें स्थायी रूप से साठ साल के लिए नौकरी दी जाए। वहीं काम से हटाने की धमकी देने वाले पर रोक लगे और उन पर कार्रवाई हो। प्रखंड स्तर पर काम करने वाले कैडर का मानदेय अठारह सौ रुपए किया जाए। सभी दीदी को भ्रमण के लिए चार हजार, तीन हजार, दो हजार और एक हजार यात्रा भत्ता मिले। लालू यादव पर बनने वाली फिल्म पर प्रकाश झा ने तोड़ी चुप्पी। पिछले काफी समय से यह खबर चल रही है कि राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव पर मशहूर फिल्म मेकर प्रकाश झा के द्वारा फिल्म बनाई जा रही है। वहीं अब इस बात पर खुद प्रकाश झा के द्वारा अपनी बात कही गई है। उन्होंने बीते दिन मीडिया से बात करते हुए कहा कि वह न तो बिहार के वरिष्ठ नेता लालू यादव पर कोई फिल्म बना रहे हैं और न ही वो किसी तरह से इसे बनाने की प्रक्रिया में शामिल है। उन्होंने कहा कि मुझे कोई अंदाजा नहीं है, मैंने भी इसके बारे में सुना है, मैंने कहीं पढ़ा है कि मैं महान इंसान, राजनेता और रणनीतिकार लालू प्रसाद यादव जी पर एक फिल्म बना रहा हूं। मुझे लगता है कि यह एक अद्भुत विषय होगा, लेकिन दुर्भाग्य से मैं इसमें शामिल नहीं हूं। ऐसे में अब प्रकाश झा के इस बयान से यह स्पष्ट हो गया है कि राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव पर उनके द्वारा कोई फिल्म नहीं बनाई जा रही। इंडिया गठबंधन के बैठक के बाद सीएम नीतीश पर उपेंद्र कुशवाहा का तंज। इंडिया गठबंधन के बैठक के बाद बीते दिन पूर्व मंत्री और आरएलजेडी प्रमुख उपेंद्र कुशवाहा के द्वारा बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर तंज कसा गया। उन्होंने कहा कि इंडी गठबंधन में श्री नीतीश कुमार जी की हालत पर एक शेर याद आता है कि न खुदा ही मिला न विशाल ए सनम, न इधर के रहे न उधर के हुए हम। अब तो इंडी गठबंधन ने नीतीश जी को पीएम उम्मीदवार बनाने से साफ मना कर दिया। इधर बिहार में श्री लालू प्रसाद यादव जी भी नीतीश जी को सीएम कुर्सी छोड़ने का दबाव बनाएंगे और भाई साहब मान गए तो ठीक, नहीं तो राजद के लोग धकियाकर नीतीश जी को सीएम की कुर्सी से हटा देंगे, फिर तो बड़के भैया क्या पीएम और क्या सीएम, सारे रेस से बाहर हो जाएंगे। मालूम हो कि यह तंज उपेंद्र कुशवाहा के द्वारा सीएम नीतीश पर इंडिया गठबंधन के बैठक में उन्हें संयोजक नहीं बनाए जाने और न ही पीएम पद का उम्मीदवार घोषित किए जाने पर कहा गया है। लैंड फॉर जॉब केस में इस दिन होगी सुनवाई, तेजस्वी जाएंगे ऑस्ट्रेलिया। बीते दिन लैंड फॉर जॉब केस में नई दिल्ली के CBI special Rouse Avenue court के द्वारा सुनवाई की गई, जिसमें राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव और बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव सशरीर उपस्थित नहीं रहे। दरअसल इनके द्वारा अदालत में पेशी से छूट मांगी गई है। वहीं अब इस मामले पर अगली सुनवाई 6 जनवरी 2024 तक टाल दी गई है। बता दें कि इस दौरान उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा कोर्ट से ऑस्ट्रेलिया जाने की इजाजत मांगी गई। वकील के द्वारा कोर्ट में तेजस्वी का पासपोर्ट रिलीज करने की मांग की गई है। उन्होंने कहा कि तेजस्वी यादव अगले महीने ऑस्ट्रेलिया जाना चाहते हैं, उन्हें अनुमति दी जाए। ऐसे में अब कोर्ट के द्वारा इस अर्जी पर शुक्रवार को यानी कि 22 दिसंबर को सुनवाई की जाएगी। वहीं सबके बीच ईडी के द्वारा तेजस्वी यादव को 22 दिसंबर को और लालू यादव को 27 दिसंबर को पूछताछ के लिए हाजिर होने का समन भेजा गया है। सीएम नीतीश ने की जेडीयू सांसदों के साथ बैठक। बीते दिन बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा दिल्ली के कामराज लेन आवास पर जेडीयू सांसदों एवं नेताओं के साथ मुलाकात की गई। बता दें कि इस दौरान पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह भी वहां मौजूद रहे। वहीं इस मुलाकात को लेकर हिंदुस्तान में छपी खबर के अनुसार नीतीश कुमार के द्वारा इस दौरान अपने सभी सांसदों को संसदीय क्षेत्र में फोकस करने का निर्देश दिया गया है और साथ ही उन्होंने सांसदों से यह भी कहा है कि कभी भी आम चुनाव की घोषणा हो सकती है, इसलिए तैयार रहें और बिहार में जो भी काम किया है उसके बारे में लोगों को बताएं ताकि वे हमारे द्वारा किए गए कामों से अवगत हो सके। मालूम हो कि उनतीस दिसंबर को जेडीयू की राष्ट्रीय परिषद की भी बैठक होने वाली है, जो कि नई दिल्ली में ही आयोजित की जाएगी। भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच खेला जाएगा आज वनडे सीरीज का निर्णायक मुकाबला। दक्षिण अफ्रीका की सरजमी पर भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच तीन मैचों की वनडे सीरीज का मुकाबला खेला जा रहा है, जिसमें से पहले मुकाबले में जहां भारत के द्वारा जीत हासिल की गई तो वहीं दूसरे मुकाबले में साउथ अफ्रीका के द्वारा जीत हासिल की गई। ऐसे में अब ये दोनों टीमें एक एक की बराबरी पर आ गई है। वहीं आज यानी कि 21 दिसंबर 2023 को भारत और साउथ अफ्रीका के बीच इस सीरीज का तीसरा यानी कि आखिरी मुकाबला खेला जाने वाला है। आज के इस मैच में दोनों ही टीमों के द्वारा जीत हासिल कर सीरीज पर अपना कब्जा करने की कोशिश की जाएगी, जिसे देखना बहुत ही रोमांचक होने वाला है। बता दें कि आप इस मैच को शाम साढ़े चार बजे से टीवी चैनल स्टार स्पोर्ट्स पर देख सकेंगे। वहीं इसके अलावा ओटीटी पर आप इस मैच को डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर देख सकेंगे। इसके साथ इस मैच को national sports channel DD sports पर भी देख सकते हैं। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी व बॉलीवुड स्टार शाहरुख खान को 2008 में अमेरिका पत्रिका न्यूज वीक ने दुनिया के 50 शक्तिशाली लोगों की सूची में शामिल किया। बादशाह अकबर के प्रमुख राजपूत सरदार मान सिंह का जन्म 1550 में हुआ। बहुमुखी प्रतिभा के धनी सामाजिक क्रांति के अग्रदूत तथा छत्तीसगढ़ राज्य में जन जागरणकर्ता सुंदरलाल शर्मा का जन्म अठारह सौ इक्यासी में हुआ। छत्तीसगढ़ में श्रमिक आंदोलन के सूत्रधार तथा सहकारिता आंदोलन के प्रणेता ठाकुर प्यारेलाल सिंह का जन्म अठारह सौ इक्यानवे में हुआ। कन्नड़ भाषा के प्रसिद्ध रचनाकार यू आर अनंत मूर्ति का जन्म 1932 में हुआ। भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान कृष्णमचारी श्रीकांत का जन्म उन्नीस सौ उनसठ में हुआ। वर्ष 2002 बैच के वन सेवा अधिकारी और 2015 में रेमन मैग्सेसे पुरस्कार प्राप्तकर्ता संजीव चतुर्वेदी का जन्म उन्नीस सौ चौहत्तर में हुआ। भारत की आजादी के लिए संघर्षरत क्रांतिकारियों में से एक सोहन सिंह भकना का उन्नीस सौ अड़सठ में निधन हुआ। भारतीय सिनेमा के महानायक अमिताभ बच्चन की मां तेजी बच्चन का निधन 2007 में हुआ। देश के जाने माने न्यूक्लियर फिजिसिस्ट पी के अयंगर का निधन 2011 में हुआ।
वायरल में आज हम बात करेंगे मनरेगा के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे मनरेगा के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि एक फर्जी website H T T P colon slash slash Rozgar Sevak dot O R G MNREGA की आधिकारिक वेबसाइट होने का दावा कर रही है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह वेबसाइट भारत सरकार से संबंधित नहीं है। मनरेगा की आधिकारिक वेबसाइट हमारे स्क्रीन पर दिखाई जा रही है। व्हाट्सएप पर ऑनलाइन होते हुए भी नजर आए ऑफलाइन। व्हाट्सएप आपकी प्राइवेसी को बनाए रखने के लिए कई तरह के सेफ्टी फीचर ऑफर करता है। इसी में से एक फीचर ऑनलाइन ऑफलाइन स्टेटस से जुड़ा हुआ है। दरअसल बता दें कि अगर आप व्हाट्सएप पर ऑनलाइन हैं लेकिन आप नहीं चाहते कि आपको कोई ऑनलाइन देखे, तो व्हाट्सएप द्वारा जारी किए गए एक फीचर का इस्तेमाल कर ये काम आप कर सकते हैं। ऐसे में ऑनलाइन एक्टिविटी को हाइड करने के लिए आपको अपनी व्हाट्सएप सेटिंग में जाकर प्राइवेसी के ऑप्शन में आना होगा। यहाँ आपको लास्ट सीन एंड ऑनलाइन का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करें। अब सबसे पहले आपको अपना लास्ट सीन स्टेटस नोबडी में रखना होगा। इसके बाद ऑनलाइन स्टेटस भी अपने आप नोबडी हो जाएगा। जैसी सेटिंग आप लास्ट सीन के लिए चुनते हैं, आप वैसी ही सेटिंग ऑनलाइन के लिए भी चुन सकते हैं। इस सेटिंग को ऑन करने के बाद कोई भी आपको ऑनलाइन नहीं देख पाएगा। ध्यान दें, जब आप इस सेटिंग को ऑन रखेंगे तो आप भी दूसरों का ऑनलाइन स्टेटस नहीं देख पाएंगे। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में किस बॉलीवुड अभिनेता को पेटा इंडिया द्वारा वर्ष 2023 के सबसे खूबसूरत शाकाहारी सेलिब्रिटी के रूप में सम्मानित किया गया है? Option A Jackie Shroff, option B Shatrughan Sinha, option C Bobby Deol, option D Tiger Shroff. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए जैकी श्रॉफ। अगला सवाल, हाल ही में कहां पर्यटन द्वारा भारत की पहली जायरोकॉप्टर सेवा शुरू की गई है? Option A Maharashtra, option B Karnataka, option C Uttarakhand, option D Uttar Pradesh. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी उत्तराखंड। अगला सवाल, हाल ही में संपन्न खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 की पदक तालिका में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है? Option A Punjab, option B Haryana, option C Orissa, option D Jharkhand. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी हरियाणा। अगला सवाल, बिहार सहित पूर्वी भारत में आर्यों के विस्तार में सहायक थे। ऑप्शन ए व्यापार का विस्तार, ऑप्शन बी लोहे का उपयोग, ऑप्शन सी साम्राज्य विस्तार, ऑप्शन डी कृषि का विस्तार।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, लोहे का उपयोग। अगला सवाल, बिहार में अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी ऑफ nalanda के प्रथम कुलपति कौन थे? Option A Amartya Sen, option B doctor Gopa Sabharwal, option C Nitish Kumar, option D Lord Meghnad Desai. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए अमर्त्य सेन। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवालों का जवाब दिया है उनके नाम है रोशन राज, सदुल्लाह पलवी, विवेक मिश्रा, प्रहलाद कुमार, अरशद अंसारी, बाबूलाल मरांडी, ऋषिकेश शाह, अतीक खान, मोहम्मद सकीर हुसैन, बीना कुमारी, अजय कुमार, कुमारी भारती, खुशबू चौधरी, सोवानंद ठाकुर, सुजीत गोप। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार आज भारत और साउथ अफ्रीका के बीच खेले जाने वाले तीन मैचों की वनडे सीरीज के आखिरी मुकाबले में कौन सी टीम जीतकर सीरीज पर कब्जा करेगी? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।